तो लगातार जो आपको बताएं किस तरह के लोगों को टिकेट दे सकती है डेर सो जो है उम्मिदारों को फाइनल किया जा चुका है लगबग लगबग और उनमें कई विदायक भी हैं तो चलिए सीम हाउस में एक बीजेपी की बैठक चल रही थी वो खत्म हो चुकी है तो चल रही थी तो जिन विदायकों को टिकेट नहीं दिया जाएगा उनकी नाराजगी को कैसे दूर किया जा इस बात पर भी विचार और मंतन किया गया होगा तो कि कई ऐसे विदायक हैं जिनके टिकेट कर सकते हैं इस तूची में नए चेरों को मौका मिल सकता है और ऐसे में वो नाराज हो सकते हैं उनको मनानी पर भी मंतन किया गया तो बड़ी खबर बीजेपी की जो बैठक है वो खत्म हो चुकी है और हमार साथ हमारे एग्जेकुटिव एडिटर मनोस सैनी जी जुड़ गया है मनोस जी ये बैठक खत्म हो गई है क्या इसी बात पर यहां पर मंतन किया गया है बनाने की प्रक्तिया तो शुरू हो गई जो वरिष्ट लीडर है उन्होंने बात की अपने तरीके से तो करी लोगों को ये बताया भी गया है शारों इसारों में समझा दिया गए कि आपको इस बाद टिकेट नहीं दिया जाएगा ये नहीं कहा जाता कि आपको टिकेट नहीं मनता समझा जाता अपने तरीके से तो वो एक तरह से ये सारा कर दिया लेकिन बहुत लंबी बैटक चली और बैटक में करी 50 से जादे सीटों पर चर्चा हुई है अगली जो सूची आने वाली बारती जंता फाइट की पास्मी सूची जैसे कहा जा सकता है तो कल इस पर फाइडली चर्चा होगी दिल्ली में और उसके बाद 16 तारिक को सूची आ जाएगी जैसा बचास से पचपन नाम शामिल होने की बात कही जा रही है और उसके बाद ये तैह हो जाएगा लेकिन कई नए चेहरे दिखाई इसमें देंगे कुछ वो जो पुराने चेहरे हैं उनका टिकेट कटता हुगा दिखाई देगा तो वराल अब मनाने की पक्रिया भी शिरू हो गई है और नए लोगों को मौका दिया जाना है पर भी बात चल रही है और लगबग एक तरह से कहा जाए तो 50 सीटों पर बात मनते नजर आ रही है तो पहली जो 5 पी सूची होगी वो 50-50 लोगों की होगी उसके बाद एक अध दिन बाद पर दूसी छट की सूची भी आ जाएगी बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे मनोजी इस पूरी जानकारी के लिए तो ये सीम हाउस में जो बैठक चल रही थी बीजेपी की वो खत्म हो चुकी है और कई बीजेपी विदायकों के टिकेट कटने के संकेत मिले उनको इशारा भी कर दिया गया है पूरी तर से उनने नहीं कहा गया लेकिन उनको इशारा किया गया है उनके टिकेट कर सकते हैं